नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times. कार्तिक मास धर्म का महीना, इते भीड़ भई भारी, वृंदावन भई चरखारी। जी हाँ, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण महोबा जिले के चरखारी स्टेट के गोवर्धन नाथ जू मेले में जब कतकारियों की भीड़ उमड़ती है तो माहौल वृंदावन सा हो जाता है और ये नज़ारा देखकर बस लोग यही कहते हैं कि इतने भीड़ भई भारी, वृंदावन भई चरखारी। यहाँ एक माह तक मेला चलता है और देवोत्थान एकादशी को हजारों की संख्या में लोग पहुंचते हैं। दुर्भाग्य है कि धार्मिक, ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण गोवर्धन नाथ जू मेला को राजकीय मेला का दर्जा नहीं मिल सका। वहीं इस बार मेले की भव्यता पर भी ग्रहण लगता दिख रहा है और सांस्कृतिक कार्यक्रम को लेकर संकट के बादल मंडरा रहे हैं, क्योंकि नगर पालिका के पास बजट का अभाव है। पालिका ने मेले की तैयारियां तो शुरू कर दी, पर इसके कार्यक्रम के लिए बजट नहीं है। बता दें कि चरखारी रियासत के राजा सर मलखान सिंह जुदेव ने उन्नीस अठारह सौ तिरासी में मेले की शुरुआत कराई थी। एक माह तक चलने वाले इस मेले में कार्तिक स्नान करने वाली कतकारियों, मौनियों की भीड़ उमड़ती है और यहाँ स्थापित 108 कृष्ण मंदिरों में आस्था उमड़ती है। काफी दिनों पहले से यहाँ तैयारियां शुरू हो जाती हैं, लेकिन लोग मायूस हैं कि चरखारी गोवर्धन मेला को राजकीय मेले का दर्जा नहीं मिल सका और गोवर्धन नाथ जू मेले की तैयारियां तो नगर पालिका ने शुरू कर दी है, लेकिन मेले के कार्यक्रमों के लिए बजट नहीं है। ऐसे में कैसे यहाँ दंगल, ऑर्केस्ट्रा, रासलीला, रामलीला जैसे कार्यक्रम होंगे और इस बार ऐतिहासिक व प्राचीन मेले में संकट के बादल साफ तौर पर मंडरा रहे हैं। मेले के कार्यक्रम सहित तैयारियों की असली तस्वीर क्या होगी ये तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन लोगों ने इसे राजकीय मेला का दर्जा दिलाने की मांग की है। महोबा से Jan Sandesh Times के लिए रामेंद्र प्रताप सिंह की रिपोर्ट।